नमस्कार, navagraha Manthan में आपका स्वागत है। मैं Suresh Koshal इस कार्यक्रम में आपके साथ ज्योतिष, धर्म, संस्कृति, सनातन धर्म, इससे जुड़े सभी जातक, धर्म से जुड़े उपाय, ज्योतिष से जुड़े उपाय और देश के महत्वपूर्ण व्यक्तियों, भौगोलिक स्थितियों, विभिन्न विषयों पर बात करता रहता हूँ। आज मैं आपके साथ Bollywood से जुड़ी एक अत्यधिक चर्चित एवं महत्वपूर्ण हस्ती, उसके बारे में आपसे बात कर रहा हूँ। ये और कोई नहीं, विश्वविख्यात जो एक प्रोड्यूसर हैं, एक्टर हैं और एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि एक इंटेलेक्चुअल जिनको कह सकते हैं, अभिनेता के साथ साथ AamirKhan, उनके बारे में बात कर रहा हूँ। AamirKhan, इनका जन्म 14 मार्च 1965 को उत्तर प्रदेश में हुआ था। जैसा गूगल इत्यादि में डेटा अवेलेबल है, 14 मार्च 1965 का जन्म इनका बताया जाता है। इस जन्म से इनके जीवन में हुई जो घटनाएं हैं उनको यदि मिला के देखा जाए तो ये लगता है कि जैसे वृषभ लग्न में इनका जन्म हुआ है। उच्च के rahu वृषभ लग्न में है, कर्क राशि के चंद्र है, चतुर्थ भाव में सिंह राशि में mangal है, सप्तम भाव में उच्च के ketu हैं, दशम भाव में shani तथा shukra दोनों हैं, एकादश भाव में सूर्य और बुध है, द्वादश भाव में brahaspati है। 90 के दशक में shukra महादशा का आरंभ हुआ। 1990 के आसपास, जून 1990 के आसपास इनकी shukra महादशा का आरंभ हुआ था, जिसमें इन्होंने इनकी पहली फिल्म शायद कयामत से कयामत तक थी, जो अत्यधिक प्रसिद्ध हुई थी। shukra महादशा में इनके अभिनेता जीवन का, फिल्म जीवन का आरंभ हुआ था। ये दशा जो है इनकी 2010 तक चलती रही। बहुत प्रबल रूप से इन्होंने इस दशा में नाम, यश, शक्ति, हर प्रकार से अपनी शर्तों पर अभिनय किया, अपनी शर्तों पर काम किया। ये एक अत्यधिक बुद्धिमान होने के साथ साथ आर्थिक रूप से भी परिपक्व है। ये धन कमाना जानते हैं, उसको बचाना जानते हैं। अत्यधिक ऊर्जा से समावेश हैं। इनके लिए कुछ भी असंभव नहीं है।
90 से लेकर 2010 तक इन्होंने Bollywood को रूल किया। ये किसी के भी साथ झगड़े इत्यादि में नहीं पड़े। जैसे एक बड़ा प्रसिद्धि था ये शाहरुख खान और सलमान खान का आपस का झगड़ा, लेकिन ये किसी चक्रव्यूह में नहीं उलझे। परंतु इनके चतुर्थ भाव का mangal और अस्त जो shukra है, ये दो ग्रह इस प्रकार के हैं जिनकी वजह से इनके वैवाहिक जीवन में और व्यक्तिगत जीवन में, पर्सनल लाइफ में थोड़ी समस्याएं रही। तीव्र manglik प्रभाव है इनकी kundali में, उसके कारण जो है इनका एक विवाह टूटा, फिर दूसरा विवाह हुआ। प्रबल mangal के कारण वो सब कुछ हुआ। ध्यान से देखें तो जब shani का भ्रमण सिंह राशि में 2007 से लेके 2000 सितंबर 2009 तक चल रहा था, उस समय इनका तनाव हुआ है, ऐसा देखने में लगता है। और उस समय तक आते आते जो है ये अपनी पत्नी से लगभग अलग हो गए थे। उसके उपरांत 2010 से, जून 2010 से इनकी सूर्य महादशा आरंभ हुई, जो कि 22 जून 2016 तक चली। इस महादशा में इन्होंने घर, संपत्ति इत्यादि सब कुछ बनाया। इस महादशा में ही इनकी द्वितीय विवाह से संतान प्राप्ति हुई। इस महादशा में, सूर्य महादशा में ये राजनीतिक दृष्टिकोण से भी सचेत थे। गुजरात सरकार के लिए या देश के लिए एक ये ब्रांड एम्बेसडर थे, वो चलता रहा। परंतु सूर्य महादशा में जब ये चल रहे थे 2010 से 16 के बीच में, तो नवंबर 2014 से और अक्टूबर 2017 जो shani की ढैया चल रही थी, पंचम shani चल रहे थे, shani वृश्चिक राशि में चल रहे थे और सूर्य महादशा का समय जब चला, इसमें इन्होंने कुछ विवादास्पद स्थितियों का निर्माण हुआ। देश के बारे में, देश में जो टॉलरेंस के बारे में बात हुई, तो ये ब्रांड एम्बेसडर बनने से रह गए और सरकार के साथ थोड़ी खींचतान इनकी चलती रही, जो कि परोक्ष रूप से चलती रही है। जून 2016 के उपरांत उस स्थिति में परिवर्तन आ चुका है। इनकी यदि kundali को देखें, mangal, shukra, shani इत्यादि, तो भूमि इनके पास, धन इनके पास, अच्छा स्वास्थ्य इनके पास।
kundali में देखा जाए तो महिलाओं में यह भी सलमान की भांति अत्यधिक प्रसिद्धि प्राप्त है, अत्यधिक आकर्षण के केंद्र बने रहते हैं, बहुत अधिक मेहनती हैं, एक सौम्य इनका इमेज बनी हुई है, परंतु manglik प्रभाव के कारण दो विवाह हो चुके हैं। 22 जून 2016 से 22 जून 2026 इनकी चंद्र महादशा चल रही है। चंद्र महादशा में चंद्र rahu का एक समय चल रहा है, वो 22 नवंबर 2017 से 23 मई 2019 तक है। समय प्रबल है, अच्छा लग रहा है, धन प्राप्ति सब कुछ है, यश प्राप्ति सब कुछ है, परंतु भावनात्मक रूप से चंद्र और rahu एक दूसरे से विपरीत हैं, अतः वैवाहिक जीवन में अभी भी छोटे मोटे तनाव इनके चल सकते हैं। मई 2019 से लेके और 2020 के मध्य brahaspati का जो समय चलेगा, अष्टमेश brahaspati है, उसमें प्रौढ़ता स्पष्ट रूप से देखने को इनके शरीर पे मिलेगी और प्रौढ़ अभिनय भी होगा, प्रौढ़ता भी होगी और इनकी जो प्रसिद्धि है देश विदेश तक पहुंच चुकी होगी। एक हीरो की, एक आशिक की, एक लवर की जो ये भूमिका करते रहे हैं उससे दूर चले जाएंगे। यद्यपि इनकी कुछ पिक्चर्स आई हैं पिछले एक दो वर्ष में जिसमें ये हीरो नहीं थे, अपितु जैसे रेसलर्स के ऊपर इन्होंने फोगट फैमिली के ऊपर फिल्म बनाई, उसमें ये कमर्शियल मूवी थी, लेकिन इसमें ये पिता रूप में थे, एक कोच के रूप में थे। उसी प्रकार के जो रोल हैं ये भावुकता से जुड़े मैच्योर्ड रोल जो है मई 2019 से लेके और सितंबर 2020 तक करते जाएंगे। नवंबर 2017 से मई 2019 के बीच में फिर हीरो के किसी रोल में, प्रौढ़ रोल में, परंतु सशक्त रोल में इनकी एक दो पिक्चर आ सकती है, उसमें साइन कर सकते हैं। धन संपत्ति सब कुछ है। वैवाहिक जीवन में चंद्र rahu में थोड़ा तनाव रह सकता है। मई 2019 सितंबर 20 में प्रौढ़ता, देश विशेष में प्रसिद्धि, बहुत बड़े परिवर्तन अपने ये निवास स्थान में परिवर्तन, प्रबंधन के क्षेत्रों में इनके परिवर्तन, क्योंकि एक फिल्म स्टार के अतिरिक्त बहुत अच्छे सोच समझ के चलने वाले आर्थिक विशेषज्ञ भी लगते हैं, बहुत अधिक धन कमाते हैं, उसको मैनेज करते हैं। तो सितंबर 2019 से और मई 2019 से सितंबर 2020 के समय में प्रौढ़ता, देश विदेश में प्रसिद्धि, परंतु कुछ कानूनी पचड़ों के प्रति इनको सावधान रहना होगा, जमीन को, भूमि को, वैवाहिक जीवन को लेके या पार्टनरशिप्स को लेके।
21 सितंबर 2020 से और अप्रैल 2022 का समय, ये इनके जीवन का उत्थान का सर्वश्रेष्ठ समय हो सकता है। फिल्म, मीडिया, हर दृष्टिकोण से बहुत अधिक सफलता है। फिर अप्रैल 2022 से सितंबर 2023, ये भी समय अच्छा है। इनका जो अच्छा समय है वो अप्रैल 2024 से लेके और जून 2026 तक चल रहा है। उसमें सिवा स्वास्थ्य के, थकान के, प्रौढ़ता के लक्षण के और कभी कभार चोटों के या मधुमेह के संकेत मिल रहे हैं, उनमें इनको सावधान रहना होगा। वो समय है आपका 2022 से लेके और दिसंबर 2025 तक विशेष रूप से। 2025 से लेके 26 के बीच में इनके दिमाग में राजनीति के प्रति आकर्षण आ सकता है, परंतु इनको बचना होगा, क्योंकि अगली जो महादशा आ रही है इनकी जून 2026 से 33, उसमें इनको स्वास्थ्य, वैवाहिक जीवन, व्यापार, इन पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा और राजनीति से बचना पड़ेगा। अगर ये राजनीति में जाते हैं तो वो विपक्ष की राजनीति होगी। इस समय में इनको अपनी थोड़ा चोट का, थोड़ा रक्तचाप का, थोड़ा बैक में, घुटनों में दर्द का, इसका ध्यान रखना पड़ेगा। परंतु अत्यधिक ऊर्जावान समय होगा। इसमें जीवन की सर्वश्रेष्ठ ये पिक्चर्स भी बना सकते हैं, बहुत अधिक आर्थिक रूप से सफल हो सकते हैं, बहुत अधिक व्यय, बहुत अधिक भोग विलास, सब कुछ होगा, परंतु ये राजनीति से जाते हैं तो विपक्षी राजनीति होगी। धन्यवाद, नमस्कार।